टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए रिक का एक फाइटर होना जरूरी है, इसलिए फाइटर बनने के लिए रिक को एक टेस्ट देना पड़ता है। इस टेस्ट में रिक एक न्यू कमर फाइटर से लड़ता है। रिक एग्जामिनर से पूछता है, क्या मेरा ओपोनेंट स्ट्रांग है? इस पर एग्जामिनर कहता है, तुम्हारे ओपोनेंट ने आज तक सारे क्वालिफायर मैच जीते हैं। वैसे इस टेस्ट में हार जीत का कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर तुम्हारी एबिलिटी स्टैंडर्ड को क्रॉस कर जाती है तो तुम पास हो जाओगे। अगले सीन में हमें रिक की ओपोनेंट दिखाई जाती है। ये कोई और नहीं बल्कि एंजेलिका डॉर्मेट होती है, जिसे रिक ने ई रैंक टेस्ट के टाइम पर हराया था। जैसे ही एंजेलिका रिक को देखती है, उसकी तो हवा टाइट हो जाती है। इसके बाद दोनों एक दूसरे के सामने खड़े हो जाते हैं। रिक एंजेलिका से पूछता है, कहीं तुम्हारे दोनों भाई तो यहाँ नहीं आए हैं? इस पर एंजेलिका मना कर देती है। यह सुनकर रिक थोड़ी राहत की सांस लेता है। एंजेलिका सोचती है, जिसने मेरे भाई को हराया था, जो कि एक ए रैंकर है, आखिर मैं उसे कैसे हरा पाऊंगी? अब मैच शुरू हो जाता है। एंजेलिका को रिक अभी भी कमजोर लग रहा होता है। वो इस बार कोई चांस नहीं लेना चाहती, इसलिए एंजेलिका शुरुआत से ही रिक पर हमला करने की कोशिश करती है, पर अचानक से वो फिसल जाती है। एंजेलिका को लगता है कि शायद गलती से उसका पैर फिसल गया है। एंजेलिका फिर से ट्राई करती है, पर इस बार भी वह गिर जाती है। तब एंजेलिका को समझ आता है कि यह सब रिक ने ही किया है। रिक एंजेलिका को बताता है कि कुछ महीने पहले उसने एक नया मूव सीखा है, जिससे वह अपने ओपोनेंट को जमीन पर गिरा देता है, जिससे ओपोनेंट लड़ने से पहले ही हार मान लेता है और उसे चोट भी नहीं लगती है। यह सुनकर एंजेलिका सोच में पड़ जाती है कि आखिर अब वह क्या करे। वह सोचती है, मैं बस इतने से हार नहीं सकती। ऐसा सोचकर एंजेलिका रिक से दूर हो जाती है, पर रिक फिर से पलक झपकते ही एंजेलिका को जमीन पर गिरा देता है। रिक ऐसा बार बार करता है, जिससे एंजेलिका का लड़ने का हौसला टूटने लगता है। एंजेलिका अभी भी दिखावा करती है कि उसे कुछ नहीं हुआ। यह देखकर रिक अपनी थोड़ी पावर यूज करने वाला होता है, तभी इससे डरकर एंजेलिका तुरंत हार मान लेती है और सरेंडर कर देती है और फिर रिक आसानी से ये मैच जीत जाता है। मैच खत्म होने के बाद एंजेलिका रोते हुए रिक के पास जाती है और कहती है, आखिर तुम कितनी बार मेरी बेइज्जती करोगे? एंजेलिका को रोते हुए देखकर रिक को कुछ समझ नहीं आता, इसलिए रिक एंजेलिका को चुप कराने के लिए उसे डिनर पर लेकर जाता है। अगला सीन एक रेस्टोरेंट का होता है। यह रेस्टोरेंट मिलिशिया के पेरेंट्स का होता है और मिलिशिया यहाँ पर काम करती है। मिलिशिया को ऑर्क रिक के साथ नहीं दिखता, इसलिए मिलिशिया थोड़ा दुखी हो जाती है। इसके बाद एंजेलिका रिक से पूछती है, आखिर तुम यहाँ क्या कर रहे हो? इस पर रिक कहता है कि वह फिस्ट किंग टूर्नामेंट जीतने आया है। फिस्ट किंग टूर्नामेंट जीतना एक बहुत बड़ी बात है। रिक के मुंह से यह बात सुनकर एंजेलिका बहुत ज्यादा शॉक हो जाती है। हमें पता चलता है कि एंजेलिका यहाँ चार महीने से है और वह भी टूर्नामेंट में हिस्सा लेना चाहती है, पर अब रिक भी टूर्नामेंट के लिए लड़ रहा होता है, जिससे उसके लिए टूर्नामेंट तक पहुंचना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। एंजेलिका रिक से कहती है, तुम बहुत ही स्ट्रांग हो, पर इस साल टूर्नामेंट में तुम्हारा हिस्सा लेना बहुत मुश्किल है। तुम्हें टूर्नामेंट में हिस्सा लेने से पहले टोटल चालीस मैच जीतने होंगे। एक नॉर्मल इंसान को कम से कम छह महीने लगते हैं। अगर कोई इंसान बिना रेस्ट किए लड़े तब भी वह एक महीने में दस मैच ही जीत सकता है। क्वालिफायर मैच शुरू होने में बस एक हफ्ता बचा है। एक हफ्ते में चालीस मैच जीतना इम्पॉसिबल है। इस पर रिक कहता है, अगर मैं एक दिन में दस मैच लड़ूं तो फिर यह तो हो ही जाएगा।
रियानेट बताती है कि रिक ने पहले ही चार दिन में चालीस मैचेस कर लिए हैं। यह सुनकर एंजेलिका और भी ज्यादा हैरान हो जाती है। आगे हम रिक के पहले मैच पर शिफ्ट होते हैं। रिक के ओपोनेंट का नाम होता है ग्रेट अल्बर्ट। टेस्ट कराने वाला ऑफिशियल रिक को वार्निंग देते हुए कहता है कि ग्रेट मैच के दौरान अनलॉक वेपन्स का यूज करता है, पर हमें बॉडी चेकिंग में ऐसा कुछ भी नहीं मिला है, तो तुम ध्यान से लड़ना। इसके बाद हम सीधा मैच पर शिफ्ट होते हैं। रिक को एल्बर्ट को देखकर नहीं लगता कि वह कोई वेपन रख सकता है। दूसरी तरफ एल्बर्ट भी रिक को कमजोर समझता है। हम देखते हैं कि एल्बर्ट अपने जूतों के सोल में एक इम्पैक्ट स्टोन छुपाए हुए होता है। एल्बर्ट अपने कोट को रिक के ऊपर फेंकता है और इम्पैक्ट स्टोन से रिक पर हमला करता है। एल्बर्ट को लगता है कि वह जीत गया, पर रिक को तो कुछ भी नहीं होता है, बल्कि रिक की स्ट्रांग बॉडी से टकराकर एल्बर्ट का हाथ ही टेढ़ा हो जाता है। इसके बाद रिक फुल स्पीड से अपना पंच एल्बर्ट के कान के बगल से निकालता है। इससे इतनी ज्यादा तेज शॉक वेव्स बनती हैं कि एल्बर्ट बेहोश हो जाता है और रिक फिर से बड़ी आसानी से ये मैच जीत जाता है। रिक की पावर को देखकर सभी लोग बहुत ज्यादा हैरान रह जाते हैं। एपिसोड के एंड में हम देखते हैं कि ऑर्क गोल्ड के साथ ईस्ट की तरफ जा रहा होता है और केल्विन जिम में प्रैक्टिस कर रहा होता है और इसी के साथ यह एपिसोड खत्म हो जाता है। तो दोस्तों, कैसा लगा एनीमे? अगले एपिसोड के लिए सब्सक्राइब करें और comment में बताएं, शेयर करें।
Sarapakara Sarapakara okay.